भारतीय बाजारों पर हर कोई फिदा है। लोग विदेशों से अपना पैसा भारत में लगाने को बेताब है। उनको भारतीय बाजार आकर्षक और प्रॉफिटेबल लग रहे हैं। ऐसे में भारत सरकार भी उन लोगों के पक्ष में खड़ी है। सरकार कारोबारी समुदाय की भारतीय बाजारों पर बढ़ती दिलचस्पी के लिए एक नया सर्कुलर लेकर आई है। अब सरकार ने क्या बदलाव किए हैं, हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। Export import तो आप लोगों ने सुना ही होगा, यानी सामानों का आदान प्रदान। इन सभी ट्रेड में पैसों का लेन देन भी होता है, यानी सामान की खरीद फरोख्त के लिए पैसों का इस्तेमाल होता है। इसको लेकर सरकार ने फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में बड़ा बदलाव किया है। ये बदलाव आयातों के लिए गुड न्यूज़ लेकर आई है। इस कदम से International Trade को बढ़ावा मिलेगा, यानी अब सभी तरह के ट्रेड के लिए भारतीय रुपए में बिल बनेगा। बिलों का भुगतान भी भारतीय रुपए में संभव हो पाएगा, जिससे आयात निर्यात सौदे के निपटान में सहूलियत मिल सकेगी। यानी आसान भाषा में समझे तो Ministry of Commerce ने इंडियन करेंसी यानी हमारे रुपए में अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड सेटलमेंट को मंजूरी दे दी है। इसके लिए तमाम तरह की पॉलिसी में बदलाव भी कर दिया गया है। इस बदलाव को रिजर्व बैंक इंडिया से हरी झंडी भी मिल गई है। और तो और D G F T, जो कि भारत सरकार की प्रमुख एजेंसी है, जिसको हम लोग Directorate General of Foreign Trade के नाम से भी जानते हैं, उससे भी अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड सेटलमेंट को लेकर अपनी नोटिफिकेशन जारी कर दी है। बता दें, ये प्रक्रिया पहले से ही सरकार के एजेंडा में शामिल थी। इसको लेकर भारतीय रिजर्व बैंक ने जुलाई महीने में बैंकों से कहा था कि वे export और import के सौदे को भारतीय रुपए में कराने के लिए अलग से इंतजाम करें। आर बी आई ने भी हाल के दिनों में ये पाया कि भारतीय करेंसी के प्रति ग्लोबल इन्वेस्टर्स काफ़ी दिलचस्पी दिखा रहे हैं। ऐसे में आर बी आई ने इंडियन करेंसी में International Trade सेटलमेंट की सुविधा शुरू करने का प्रस्ताव रखा, जिसको D G F T यानी Directorate General of Foreign Trade ने भारत की विदेश व्यापार नीति यानी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में जोड़ दिया। बता दें, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में नए आदेश को लेकर एक नया पैराग्राफ जोड़ा गया है। अब इस प्रोसेस को पूरा करने के लिए export import करने वालों को एक विशेष अकाउंट खुलवाना होगा। इस अकाउंट को वोस्ट्रो अकाउंट कहा जाता है। सबसे पहले आप वोस्ट्रो अकाउंट को समझिए। वोस्ट्रो शब्द लैटिन भाषा का शब्द है। वोस्ट्रो शब्द का मतलब होता है तुम्हारा। ये एक ऐसा खाता है जो एक विदेशी बैंक द्वारा घरेलू करेंसी में खुलता है और इसका मेंटेनेंस किया जाता है। यानी मान लीजिए भारत के संबंध में यदि बैंक ऑफ अमेरिका भारतीय रुपए में एस बी आई के साथ अपना खाता खोलता है और रखता है तो उसे एस बी आई के लिए वोस्ट्रो खाता कहा जाएगा।
इससे उन देशों में ग्राहकों के लिए फंड ट्रांसफर, डिपॉजिट और विड्रॉल करना आसान हो जाएगा। और तो और विदेशी export और import को सामान या सर्विसेज के बदले दिए गए बिलों के एवज में भुगतान करना आसान हो जाएगा। इससे देश को भी फायदा होगा और बिजनेस करने वालों को भी। बिजनेसमैन को ट्रेड और बिजनेस करने में बैंकिंग सेवाओं का इस्तेमाल करने में कोई परेशानी नहीं होगी और भारतीय बैंक के अकाउंट में सप्लायर्स का पैसा भी जमा हो जाएगा। तो हुआ ना एक तीर से दो निशाने। तो अब देखना होगा कि सरकार के इस कदम से एग्जिम पॉलिसी यानी Export import करने वालों को कितना फायदा पहुंचता है और हम कितनी जल्दी अपने export को बढ़ाने में कामयाब होते हैं। Bureau report, Biztak.